Welcome to English Educare desk. आपका English Educare Desk पे स्वागत है। देखिए, इंग्लिश में एक शब्द है brave, B R A V, brave. तो Brave का क्या अर्थ और मतलब होता है जानेंगे, इसके Opposite मीनिंग क्या है उसके बारे में भी जानेंगे, मतलब Antonyms क्या आते हैं Brave के उसके बारे में जानेंगे और एग्जाम्पल से अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, समझते हैं Brave का अर्थ, मतलब और इसके अपोजिट्स। देखिए Brave, देखिए Brave का मतलब होता है बहादुर, दिलेर। Brave का मतलब होता है बहादुर, दिलेर। लेकिन जब इसका Opposite बोलेंगे तो बोलेंगे coward, C O W A R D, coward मतलब कायर। Fearful, F E A R fear, F U L full, fearful. Fearful का मतलब होता है कायर, जो डरने वाला हो। या फिर timid, T I M I D, timid, बुजदिल, डरपोक। तो ये सब जो है Brave के Opposite है, मतलब Antonyms है। चलिए अब Brave को एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में यूज करके समझते हैं। जैसे बोलेंगे everyone called him a brave boy, everyone called him a brave boy मतलब सब उसे बहादुर लड़का बोलते थे, सब उसे बहादुर लड़का कहते थे। इसी तरह से जब हम इसके Antonyms बोलेंगे तो बोलेंगे कि everyone called him a coward, everyone called him a coward मतलब सब उसे कायर कहते थे। Everyone called him fearful boy, सब उसे कायर लड़का कहते थे। इसी तरह से everyone called him a timid girl, सब उसे कायर लड़की बोलते थे या कहते थे। तो टिमिड गर्ल मतलब कायर लड़की, फियरफुल बॉय या कॉवर्ड बॉय मतलब कायर लड़का, और ये जो है Brave का Opposite है। तो ठीक है, तो इस वीडियो में बस आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching English Educare desk.